जेडियू के पूरे उनेता और राश्रिय प्रवक्ता आजाया आलोग बीजेपी में शामिल हो गए इस मौके पर उने का कि बीजेपी में आकर मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं अपने परिवार बे आया हूँ जिसके मुख्या मोधी जी है अगर मेरा एक फिजदी योगदान भी मोधी विजन में हो सके तो यह मेरे लिए गर्व की बात होगी दरसल जेडियू से अपने राजनितिक सफर के शुरुआत करने वाले आजाया लोग को पिछले साल मुख्यमंत्रे नितिश कुमार से मदभेत के बाद पार्टी से निकाल दिया गया था जेडियू से निकालने के बाद आजाया लोग के भाजपर में शामिल होने की चर्चत ही